हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है discovery of cell. It is the most important topic. ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है और आपको इसे अच्छे से समझना है। और ये सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है बायोलॉजी के स्टूडेंट्स के लिए। तो चलो अब हम इसे स्टार्ट करते हैं। Discovery of cell. सबसे पहले हमें पता होना चाहिए कि आखिर सेल है क्या। सेल सेल है क्या, इसकी डेफिनेशन है हमारे पास proper. Cell is the structural and functional unit of living beings. और स्टडी ऑफ सेल किसे कहते हैं? साइटोलॉजी को। अगर यदि हम अभी जो कर रहे हैं, स्टडी कर रहे हैं सेल की, हम स्टडी कर रहे हैं सेल की, सेल के बारे में पढ़ रहे हैं, तो इसे हम साइटोलॉजी कह सकते हैं कि अभी हम साइटोलॉजी कर रहे हैं। और फादर ऑफ साइटोलॉजी कौन है? Robert Hooke. Robert Hooke ने सबसे पहले सेल को देखा था, उन्होंने ही सेल को डिस्कवर किया था। He coined the term cell. और उन्होंने सोलह सौ पैंसठ में स्पेनिश ऑक ट्री की कॉर्क यानी छाल, स्पेनिश ऑक ट्री के पास गए वो, उन्होंने उसकी छाल निकाली और उसको माइक्रोस्कोप के नीचे लेकर गए और उसमें आपको पता ही होगा कि कॉर्क में डेड सेल होती हैं, तो उसने सबसे पहले डेड सेल देखी। Robert Hooke is the discoverer of dead cells. और उन्होंने जो अपनी डिस्कवरी थी उसको अपनी बुक माइक्रोग्राफिया के अंदर लिखा। उनकी बुक का नाम है माइक्रोग्राफिया और इसमें उन्होंने अपनी सारी डिस्कवरी के बारे में बताया कि उन्होंने डेड सेल को देखा। अगर यदि हमारे पास एक क्वेश्चन आए कि सबसे पहले सेल को किसने देखा, तो उसका आंसर हम लिखेंगे रॉबर्ट हुक। अगर यदि हमारे पास ये क्वेश्चन आए कि सबसे पहले डेड सेल को किसने देखा, तो भी उसका आंसर हम देंगे रॉबर्ट हुक। अगर यदि हमसे क्वेश्चन पूछा जाए कि सबसे पहले लिविंग सेल को किसने देखा, तो हम उसका आंसर देंगे Anton van Leeuwenhoek. Anton van Leeuwenhoek ने सबसे पहले सेल को तो डिस्कवर किया ही था, लिविंग सेल को। अगर यदि सेल की बात करें तो सेल का डिस्कवरर था रॉबर्ट हुक, और अगर यदि हम लिविंग सेल की बात करें तो उसका डिस्कवरर था एंटोन वॉन लीवेनहुक। और एंटोन वॉन लीवेनहुक को फादर ऑफ माइक्रोग्राफी भी कहते हैं। और इसके लिए हमें पता होना चाहिए कि माइक्रोग्राफी क्या है। अब आप मुझसे पूछेंगे कि माइक्रोग्राफी क्या है, तो मैं आपको बता दूं कि माइक्रोग्राफी, अगर यदि हम किसी चीज़ को माइक्रोस्कोप के नीचे रख के और उसकी स्टडी कर रहे हैं, उसके फ़ोटोज़ ले रहे हैं, तो उसे हम माइक्रोग्राफी के नाम से जानते हैं। एंटोन वॉन लीवेनहुक ने सोलह सौ चौहत्तर में bacteria, yeast, protozoa, sperm, R B C, E T C यानी इन इन चीज़ों के अंदर लिविंग सेल को देखा था। उसने देखो एक ही साथ सोलह सौ चौहत्तर में कितनी सारी चीज़ों में लिविंग सेल को देखा था, तो एक बहुत ही बड़ी बात है।
अब हमें पता होना चाहिए। अब देखो हमने father of cytology, father of micrography, इनके बारे में पढ़ लिया। अब आती है सेल थ्योरी। सेल थ्योरी किसने दी थी? सेल थ्योरी दो लोगों ने मिलकर दी थी, एक तो एम जे स्केल्डन और जे सैकवन। इनका भाई प्रोनाउंसिएशन अपने हिसाब से देख लेना, मेरे को जैसे प्रोनाउंसिएशन आता है मैं वैसा ही कर रही हूँ, बाकी आप इसे चेक कर लेना। ओके, तो एम जे स्केल्डन एक बॉटनिस्ट थे जिसने अठारह सौ अड़तीस में सेल थ्योरी दी थी, और जे सैकवन सॉरी टी सैकवन एक जूलॉजिस्ट थे जिसने अठारह सौ उनतालीस में सेल थ्योरी दी थी। और बॉटनिस्ट थे यानी ये प्लांट्स के बारे में स्टडी करते थे, और जूलॉजिस्ट थे यानी ये एनिमल्स के बारे में स्टडी करते थे। तो ये तो आप जान ही सकते हैं। तो सेल थ्योरी दी तो थी एम जे स्केल्डन और टी सैकवन ने, लेकिन इसको मॉडिफाई करने का काम किया था रुडोल्फ विर्चो ने। नाम याद रखना, रुडोल्फ विर्चो। और इन दोनों ने जो सेल थ्योरी दी थी उसमें इन्होंने कहा कि, यानी इन दोनों ने अपनी अकॉर्डिंग बताया कि according to both cell is the structural and functional unit of living being. इन्होंने बताया कि सेल स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है सभी जीवित प्राणियों की। अब ये वही आ गया, इसका मैंने टॉपिक रखा है, यानी इसका हेडिंग डाला है मैंने ऑमनिस सेलुला ई सेलुला। तो ये मैंने क्यों लिखा अब आप पूछेंगे, तो मैं पहले ही बता देती हूँ कि रुडोल्फ विर्चो ने जब सेल थ्योरी को मॉडिफाई किया था तब उसने बताया था, यानी उसने उसमें बताया क्या था, कंक्लूजन क्या निकाला था, वो था ऑमनिस सेलुला ई सेलुला। इसका मीनिंग है कि all new cells arise from pre existing cells. जो भी अभी नई सेल्स हैं, जिसके हमारी सेल्स हैं, वो सारी की सारी पुरानी, जो पुरानी हो चुकी हैं ओल्ड सेल्स, उनसे मिलके बनी हैं। और रुडोल्फ विर्चो ने अठारह सौ पचपन में कहा था ऑमनिस सेलुला ई सेलुला, जो कि मॉडिफिकेशन ऑफ सेल थ्योरी था। अब हमने सेल के बारे में देख लिया, तो डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियस भी देख लेते हैं जो सेल के अंदर ही होता है। तो डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियस अठारह सौ इकतीस में रॉबर्ट ब्राउन ने किया था, यानी रॉबर्ट ब्राउन ने सबसे पहले न्यूक्लियस को देखा, वो भी अठारह सौ इकतीस में। और प्रोटोप्लाज्म आपको पता ही होगा प्रोटोप्लाज्म के अंदर क्या क्या आता है, फिर भी मैं बता देती हूँ। प्रोटोप्लाज्म के अंदर nucleus, nuclear membrane, cytoplasmic membrane यानी जिसे हम सेल मेम्ब्रेन भी बोलते हैं, प्लाज्मा मेम्ब्रेन भी बोलते हैं। इन सभी को मिक्स करके यानी एक साथ अगर यदि हम बोलें तो उसे हम प्रोटोप्लाज्म बोलते हैं। तो डिस्कवरी ऑफ प्रोटोप्लाज्म किसने की थी? जे ई पुर्किंजे ने।
अठारह सौ उनतालीस में जे ई पुरकिंजे ने प्रोटोप्लाज्म को डिस्कवर किया था। और एक और साइंटिस्ट हुए हैं ह्यूक्सले। अब मैं फिर से कहूँगी कि प्रोनाउंसिएशन पे मत जाना। ह्यूक्सले ने अठारह सौ अड़सठ में इसको प्रोटोप्लाज्म को कहा था फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ। अगर यदि हम ह्यूक्सले के अकॉर्डिंग देखें तो फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ क्या है? प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म को ही उसने कहा था physical basic of life. Okay, तो students today this much only. मैं आशा करती हूँ कि आपको ये अच्छे से समझ में आया होगा। इसी बात पर मेरी इस वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलना। Okay, thank you students.